नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। देखिए, कुंडली में तो आप लोग देखते होंगे ना लक्ष्मी नारायण योग, बुध और शुक्र की युति बन गई तो लक्ष्मी नारायण योग बन गया हमारे कुंडली में, यानी कि हमारे पास धन ही धन, पैसा ही पैसा। बट पाम में हम लोग कैसे देखें कि हमारे हाथ में लक्ष्मी नारायण योग है? तो देखिए, लक्ष्मी किसको बोलते हैं? लक्ष्मी हमारे शुक्र से रिलेट करती हैं, है ना, और नारायण गुरु से। तो दो कंडीशन हाथ में बनते हैं, एक तो होता है बुध के साथ अगर कॉम्बिनेशन शुक्र का बने, एक होता है कि गुरु के साथ में बने। तो ये दोनों जो है ना लक्ष्मी नारायण योग का ही निर्माण करता है पाम में। देखिए, सबसे पहली बात जो है ना लक्ष्मी नारायण योग अगर मैं बोलूं तो जिस प्रकार से आप कुंडली में देखते होंगे ना कि लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है तो शुक्र और बुध से लक्ष्मी नारायण योग बनता है। तो इन दोनों ग्रहों पे किसी पाप ग्रह, किसी दुष्ट ग्रह का दृष्टि ना पड़े। एक साथ ही साथ क्या देखते हैं किस घर में बन रहा है योग, ठीक है। उसके बाद क्या देखते हैं हम लोग, डिग्री वाइज ग्रह कितने मजबूत हैं, है ना, ये भी देखते हैं हम लोग। और साथ ही साथ क्या देखते हैं किस भाव में बन रहा है और किस राशि में है, मित्र राशि में ये दोनों ग्रह बैठे हैं कि शत्रु राशि में बैठे हैं कि सम राशि में बैठे हैं, है ना। तो इतना कुछ देख के हम लोग लक्ष्मी नारायण योग की फल होता है उसके बारे में कुंडली देख के बताते हैं। बट हाथ को देख के कैसे देखेंगे? हाथ में भी बहुत सारे कंडीशन होते हैं। सपोज आपके हाथ में रेखाएं बहुत अच्छी अच्छी, फिर भी आप लोगों को बोलते हुए सुनते होंगे कि हमारे हाथ में इतनी अच्छी रेखा फिर भी हमें सफलता नहीं मिली है। तो आपको ये भी तो देखना पड़ेगा ना, जितनी स्ट्रांग हमारी पॉजिटिव चिन्ह हैं उतनी ही स्ट्रांग आपके निगेटिव चिन्ह हो जाएंगी तो क्या होगा, उसका फल तो नहीं मिलेगा। तो लाइफ स्मूथली चलेगी, ना ज्यादा हमारे साथ खराब होगा ना ज्यादा हमारे साथ अच्छा होगा, है ना। तो देखिए, हाथ को इसी प्रकार से देखेंगे। जब भी लक्ष्मी नारायण योग मैं आऊंगी कहाँ पे किस तरह से देखते हैं, लेकिन पहले आप पहले हाथ की क्राइटेरिया देखिए। देखिए, जब भी कोई व्यक्ति सामने हाथ दिखाता है तो सबसे पहले उसकी हाथ की कलर जरूर देखिए आप लोग। अगर हाथ की कलर, अगर पाम की कलर पिंक है तो धनदायक हथेली है, स्वस्थ व्यक्ति है। दूसरा चीज क्या देखना है, आपकी हाथ की फिंगरें एकदम सीधी होनी चाहिए, टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए। देखिए, अगर मान लीजिए कोई भी फिंगर किसी भी फिंगर की तरफ झुका हुआ है तो कहीं ना कहीं उस फिंगर की एनर्जी को ज्यादा ले रहा है, है ना। तो ये चीज होता है। तो किसी भी एक चीज का अति होना हमारे बॉडी में, जिस प्रकार से कोई भी चीज अगर ज्यादा बढ़ जाता है तो उसका गलत इफेक्ट पड़ने लगता है, निगेटिव इफेक्ट पड़ने लगता है। उसी प्रकार से हाथ में भी अगर झुकाव हो तो ज्यादा झुकाव हो जाए तो वो एनर्जी ज्यादा आने से उसका गलत इफेक्ट पड़ता है। तो इसीलिए आपकी जो है ना फिंगर है सब सीधी होनी चाहिए और पाम आपका स्क्वायरी रेक्टेंगुलर सब चलेगा, सब जातक अच्छे होते हैं। देखिए, रेक्टेंगुलर हथेली वाले जातक मेंटली वर्क ज्यादा करते हैं और स्क्वायरी हैंड वाले मेंटली फिजिकली दोनों वर्क करते हैं, ठीक है। रेक्टेंगुलर हथेली वाले जो भी जातक होते हैं उनका ड्रीम और डिजायर बहुत बड़े बड़े होते हैं, बहुत बड़े बड़े सपने देखते हैं और सपने पूरे भी करते हैं। कला का ज्ञान बहुत अच्छा होता है, कलात्मक क्षेत्र में उनका ज्यादा रुझान होता है और प्रैक्टिकल थोड़ा कम होते हैं। वहीं पे स्क्वायरी हैंड वाले जातक बहुत ही प्रैक्टिकल नेचर के होते हैं। तो यही कुछ अंतर होती है, बट ठीक है, स्क्वायरी और रेक्टेंगल दोनों चलेगा। ये हो गया। उसके बाद तीन जो प्राइमरी लाइनें होती हैं जो कि हमारे बेस होता है हमारे मकान का, जो जब तक आप नींव अच्छा नहीं रखेंगे, कहते हैं ना नींव अच्छा रहेगा तो मकान कितने भी मंजिलें बना दो कोई फर्क नहीं पड़ता, नींव ही खराब है तो एक दो मंजिले में भी मकान ध्वस्त हो जाता है।
तो उसी प्रकार से हमारे पाम में जो होते हैं, तो एक तो हाथ का जो शेप होता है, कलर होता है, वो हमारा नींव हो गया। इस पे जो रेखाएं होती प्राइमरी लाइन, ये आपको बहुत देखना जरूरी होता है। तो प्राइमरी लाइन में देखिए इस प्रकार से life line होनी चाहिए और एकदम से इस प्रकार से होनी चाहिए, ठीक है। एक चीज ध्यान दीजिएगा, जिन भी जातक का अगर heart line गुरु के माउंट पे पहुंचता है तो इन लोगों के लाइफ में बहुत ही up and down, up and down चलते रहते हैं। जिन भी जातक की अगर मान लीजिए शनि के माउंट तक ये heart line हो, ये लोग बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, ये लोग बहुत ही धनी होते हैं। आप आमिर खान, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, सबके हाथ में आप देख लीजिए, जो भी सुपरस्टार बने हुए हैं, क्योंकि इन लोगों का उदाहरण मैं इसलिए दे रही हूँ कि इन लोगों के हाथ आसानी से आपको पिक में मिल जाएंगे कहीं ना कहीं गूगल पे। तो आप जिन भी जातक का हथेली में देखेंगे इस प्रकार से यहाँ तक हो, शनि के माउंट तक heart line हो, तो ये लोग हंड्रेड परसेंट बनते ही बनते हैं धनी। थोड़ा लेट बने, कोई जल्दी बने, कोई लेट बने, वो आपके और सारे कंडीशन पे डिपेंड करता है। mind line स्ट्रांग होना चाहिए। देखिए mind line में दोष नहीं होनी चाहिए। उसके बाद life line बहुत अच्छी होनी चाहिए। प्राइमरी लाइनें जो होती हैं, प्राइमरी लाइनें आपकी जिस तरह से आपकी बेसिक नॉलेज अच्छी होगी तभी आप आगे बढ़ोगे, है ना। बाद में आप कितना भी नॉलेज खरीद लो, ज्ञान कर लो, लेकिन आपको बेसिक नॉलेज बहुत जरूरी होता है। उसी प्रकार से बेसिक जो होता है ना, ये लाइंस बहुत जरूरी है हमारे हाथ में। यदि आपके बेसिक लाइन ये सब लाइन स्ट्रांग है, उसके बाद आइए लक्ष्मी नारायण योग हथेली में किस प्रकार से बनते हैं। किन्हीं भी जातक के हथेली में इस प्रकार से जाए रेखा, इस प्रकार से जाए रेखा। अगर जिन भी जातक का पहले देख लीजिए शुक्र और गुरु, यदि शुक्र और गुरु का कॉम्बिनेशन बने तो मनी मेकर बोलते हैं ऐसे लोगों को। ये लोग जहां खड़ा होंगे, जंगल में भी रहेंगे तो पैसे की अर्निंग कर लेंगे। इतने ही शार्प दिमाग के मिलनसार होते हैं, चीजों को एकदम से बैलेंस करके चलने वाले होते हैं, है ना, और बहुत ही पैसा अर्निंग करने वाले होते हैं। तो इसलिए लक्ष्मी नारायण योग बोलते हैं। साथ ही साथ इनका तो लक का साथ मिलता ही मिलता है, सिस्टर का बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलता है इन लोगों को, और आफ्टर मैरिज ससुराल से इन्हें सपोर्ट मिलनी शुरू हो जाती है। शुक्र से संबंध बने अगर आपके किसी भी गुरु लाइन की, बुध लाइन के सूर्य, तो इतना आप जरूर समझिए कि आपके जो ससुराल हैं, आपके जो लॉज हाउस हैं, इन लॉज हाउस से बहुत ज्यादा सफलता मिलता है, बहुत ही ज्यादा हेल्प मिलता है। एक दूसरी चीज, अगर मान लीजिए शुक्र के माउंट से बुध के माउंट की ओर रेखा जाए, तो इन लोगों को मैं एक चीज एडवाइस देना चाहती हूँ। ये लोग अगर हट के, जो मान लीजिए आपका फैमिली जो business चला आ रहा है, उस business से हट के अगर कोई काम करते हैं तो इन्हें बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा। सफलता तो मिलेगी ही मिलेगी, इतनी अच्छी बुद्धि है तो सफलता तो मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन जैसे आपका फैमिली business, सपोज आपके फैमिली में कोई वकील है तो आप वकील को ही प्रोफेशन को आगे कीजिए। सपोज डॉक्टर है तो डॉक्टर ही बनिए, इंजीनियर है तो इंजीनियर ही बनिए, बिजनेसमैन तो बिजनेसमैन ही बनिए, तो ज़्यादा अच्छा होगा। क्योंकि देखिए शुक्र जो होता है ना, ये हमारे फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, हमारे फैमिली लाइफ को बताता है, है ना, आफ्टर मैरिज बिफोर मैरिज हर तरह के फैमिली लाइफ को बताता है। इसीलिए हमेशा अगर बुध माउंट पे जाए तो ऐसे लोगों को अपने परिवार, दादा पापा जो काम करते हैं उस काम को कंटिन्यू करना चाहिए, तो उसमें बहुत ज़्यादा सफलता मिलती है। उसके बाद देखिए इस लाइन का मतलब क्या होता है, दोष रहित होना चाहिए ये लाइन, बस जो मैं बनाई हूँ इतना ही होना चाहिए। अब ये नहीं कि इस लाइन को कोई लाइन कट कर रहा है, ये लाइन पे द्वीप है, ये लाइन टूट टूट के चल रही है, तो इसका हंड्रेड परसेंट फल नहीं मिलेगा जो मैं अभी आपको फलित कर रही हूँ, जो आप फल बता रही हूँ वो फल आपको नहीं मिलेगा। तो आपको ये भी देखना है कि ये पर्टिकुलर जो मैं साइन बनाई हूँ इसी प्रकार से हो तो ये बहुत ही अच्छा सिंबल बोला गया है। एक कॉम्बिनेशन और बनता है जो कि काफी अच्छा होता है, अगर आपके शुक्र के माउंट पे स्क्वायर का साइन हो तो आप देखेंगे बहुत सारे बुक में क्या लिखा हुआ था, ऐसे लोगों को जेल जाना पड़ता है। जेल नहीं जाना पड़ता है, इन लोगों को क्या होता है ना, फैमिली से बंद के रहते हैं ये लोग, और फैमिली के लिए जीने वाले होते हैं और फैमिली को बहुत आगे बढ़ाने वाले होते हैं। इनके द्वारा इनके फैमिली का नाम होता है, ठीक है। तो ये होता है यहाँ पे स्क्वायर का साइन का मतलब, क्योंकि एक व्यूअर्स ने पूछा है यहाँ का मतलब ये ही होता है कि जे-, जी नहीं, जेल नहीं होता है यहाँ का मतलब। हाँ, थोड़ा सा बाउंडेशन जरूर होता है, फैमिली का बाउंडेशन होता है, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं होता है। अब ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे अगर आप कभी भी लोटस का साइन देख, देखिए लक्ष्मी नारायण योग जो कि ये और ये बन गया, ठीक है। उसके बाद एक्स्ट्रा अगर आप देखें तो ये भी आपको धनदायी साइन होता है, ये, ये यहाँ से हो गया, ये हो गया आपका शुक्र का एरिया है ना, वीनस का एरिया। यहाँ पे अगर आपको लोटस का साइन हो, मत्स्य का साइन हो, वर्ग हो, ट्रायंगल हो, तो ऐसे लोगों को लाइफ पार्टनर से बहुत ज्यादा सुख सुविधा मिलता है, आफ्टर मैरिज सक्सेस मिलता है। देखिए after marriage success moon luck line को ही बोलते हैं कि आफ्टर मैरिज सक्सेस मिलता है, लेकिन शुक्र भी आपका अगर स्ट्रांग है तो लड़का के लिए, खास करके लड़कों के लिए, उनकी वाइफ के आने के बाद बहुत ज्यादा उनको लक का साथ मिलना, बहुत ज्यादा ग्रोथ होना, लाइक इस तरह की चीजों को बताता है। और इन लोगों को आप देखेंगे जिनका भी बुध और शुक्र का कॉम्बिनेशन बनता हो तो ये लोग थोड़ा फ्लर्टी नेचर के भी होते हैं, क्योंकि शुक्र आपके रोमांस का होता है ना, शुक्र गर्ल्स का होता है, फीमेल प्लेनेट बोले जाते हैं। और बुध होता है क्या युवा प्लेनेट, बचपना होता है बुध में, तो उस टाइप की थोड़ी बुद्धि होती है, तो ऐसे ज़्यादा इसी प्रकार से होते हैं, थोड़ा सा लड़कपन, थोड़ा सा रोमांटिक, थोड़ा सा बचपना टाइप के होते हैं। लेकिन इनके पास धन बहुत अच्छा होता है, क्योंकि देखिए बुध को है ना हमारे नौ प्लेनेट्स में से युवराज की उपाधि मिली हुई है, तो ये ऐसे ज़्यादा युवराज के लाइक जीवन जीते हैं ये लोग, ठीक है। तो यही जो बातें थी जो लक्ष्मी नारायण योग के बारे में मैं बताना चाहती थी। हथेली में लक्ष्मी नारायण योग हो, भद्र योग हो, युवराज योग हो, आदित्य योग हो, जितने भी अच्छे योग हैं, ठीक है। हाँ, आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है, आपके कर्म है, वो योग आया है, बट आपको मेहनत करना है, आगे आप जरूर बढ़ेंगे, मेहनत करेंगे तो ये जो है ना स्मूथली काम कराएगा आपको, है ना, अच्छा रास्ता दिखाता है। ये लाइंस और ये चिन्ह का मतलब यही होता है, एक बहुत गुड गाइडर, गुड गुरु आपके लाइफ में है, तो इसके सहारे बहुत जल्दी आप जगह पे पहुंच जाएंगे। एक रास्ता बताने वाला व्यक्ति आपके पास में है, कहीं आप जा रहे हैं, एक रास्ता बताने वाला व्यक्ति आपके पास में है, तो यही इस रेखाएं चिन्ह का मतलब होता है। बस मेहनत आपको करना है, ये रेखाएं सपोर्ट करेगा पीछे से, है ना। तो यही कुछ बातें थी जो मैं आपको बताना चाहती थी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।